हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों, टीवी सीरियल अनुपमा में अब एक और बड़ा ट्विस्ट देखने को मिल रहा है, जहां आप सब जानते हैं कि समर की मौत हो चुकी है, लेकिन इसके बावजूद अब अनुपमा और अनुज रोमांस कर रहे हैं। पूरा परिवार जहां समर की मौत का बदला लेना चाहता है, जिसमें कि कुछ लोग तो पीछे हट भी चुके हैं और आप जानते हैं कि वनराज सुरेश की चाल का शिकार हो चुका है। ऐसे में सिर्फ अनुज और अनुपमा इस मैदान में टिके हुए हैं। आप सब जानते हैं कि अब इस शो में देविका की एंट्री भी हो चुकी है। अनुपमा के आने वाले एपिसोड में आपको ये सब कुछ देखने को मिलेगा कि अनुज अनुपमा के पास आता है और बोलता है कि कोर्ट की डेट आ गई है, परसों जाना है। ऐसे में वहां पर जो देविका होगी वो बोलेगी कि यानी हमारे पास सिर्फ एक दिन है। प्रोमो में दिखाया गया है कि अनुपमा पूजा करने लगेगी और जल चढ़ाते हुए कहेगी कि आज सिर्फ धूप से काम नहीं चलेगा, आज तो आग की जरूरत है। सारे झूठे सारे पापों को जलाकर खाक कर देने वाली आग। प्रोमो के अगले हिस्से में ये देखने को मिल रहा है कि अनुज अनुपमा बैठे होंगे, तब अनुज कहेगा कि हमारे समर को इंसाफ जरूर मिलेगा, कोई हमारे साथ हो या ना हो, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। इन बातों को सुनकर अनुपमा का जो गुस्सा है वो थोड़ा सा कम जरूर हो जाएगा और वो अब अनुज का हाथ पकड़ लेगी। इसके बाद अनुज अनुपमा के कंधे पर सर रख लेगा। हालांकि सुरेश राठौर तभी आएगा और बोलेगा कि वाह वाह वाह, महीना भर नहीं हुआ इसके बच्चे को मरे हुए और माँ रोमांस कर रही है। इसके बाद सुरेश राठौर तेजी से हंसने लगेगा। अनुपमा के दोस्तों इस प्रोमो को देखकर ऐसा लग भी रहा है कि कोर्ट में जरूर कोई ना कोई अनुज और अनुपमा की मदद के लिए आगे आएगा या फिर कुछ ऐसा सबूत मिल सकता है जिससे समर के केस को और ज्यादा मजबूती मिलेगी। वहीं दूसरी तरफ जैसे ही सुरेश ने वनराज को गुस्सा दिलाया था, क्या दोस्तों अब वैसे ही अब अनुज को भी सुरेश अपनी चाल में फंसाएगा? ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा, क्योंकि यहां पर साफ तौर पर दोस्तों ये कहा जा रहा है कि अनुज और अनुपमा केवल एकमात्र वो गवाह हैं जो कि इस केस को स्ट्रांग बनाते हैं, लेकिन वनराज का पक्ष जो है वो कमजोर पड़ गया है क्योंकि उसका वीडियो वायरल हो चुका है। लेकिन सुरेश चुप बैठने वालों में से नहीं है, वो अपने बेटे को बचाने के लिए अनुज और अनुपमा को भी इस चाल में लपेटेगा और इसके लिए वो कई तरीके की चालें चलना शुरू कर चुका है। क्योंकि दोस्तों इस शो में एक चीज और बताई जा रही है जो कि सुरेश का बेटा है सेल्फ डिफेंस में गोली चलाई है। बस इसी बात को झूठ करार देना है अनुपमा और अनुज के द्वारा कि ये गोली सुरेश के बेटे ने सेल्फ डिफेंस में नहीं बल्कि नशे में चलाई थी। वहीं सुरेश दोस्तों काफी राजनीतिक दबदबा रखता है, तो उसे हरा पाना क्या अनुपमा और अनुज के बस में है? आप कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। साथ ही टीवी सीरियल अनुपमा के लिए दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और शेयर भी। मिलता हूं नई जानकारी के साथ। Stay tuned, good bye.